अगर तवा बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है तो इसको साफ़ करने के लिए सबसे पहले इस पर शैम्पू डालेंगे और इसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। इसको गर्म करने के बाद इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और नमक को अच्छी तरह से भून लेंगे। नमक को भूनने के बाद इस पर पानी डालेंगे और पानी में नींबू की कुछ बूंदें डाल देंगे और फिर एक फोक की मदद से इस नींबू को तवे पर रब करेंगे। तवे पर जो भी चिकनाई जमी हुई है वो धीरे धीरे हटने लग जाएगी। फिर हम इसको पानी से धो लेंगे और फिर एक स्टील स्क्रब की मदद से इसको फिर से साफ़ करेंगे और थोड़ा सा डिशवॉश भी हम इसमें यूज करेंगे। आप देखोगे कि तवे पर जितनी भी चिकनाई जमी हुई है वो सारी उतर गई है और तवा जो है वो एकदम से साफ़ और चमकदार हो गया है। इस तरह से आप अपने तवे को साफ़ कर सकते हैं। चाय बनाते टाइम चाय बर्तन से बाहर निकल जाती है तो आप इस हैक को ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक बेलन लेना है और उस बेलन को चाय वाले बर्तन के ऊपर रख देना है और इस तरह से आप देखोगे कि इसको रखने के बाद चाय जो है बर्तन से बाहर नहीं निकलती है। तो इस हैक को ट्राई ज़रूर करें। अगर आप भी मच्छर और कॉकरोच से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें। इसके लिए आपको एक प्याज लेना है और उसको ऊपर से अच्छी तरह से काट लेना है। ऊपर से काटने के बाद अब हम इसमें एक छोटा सा होल बना लेंगे और इसमें रुई की एक बत्ती बनाकर इसको सरसों के तेल में भिगोकर इसमें रख देंगे और ऊपर से सरसों का तेल इसमें डाल देंगे और फिर इस बत्ती को जला लेंगे। इसके बाद आपको जहाँ भी कॉकरोच और मच्छर परेशान कर रहे हैं, जिस भी स्थान पर ज़्यादा कॉकरोच व मच्छर आते हैं उसको वहाँ रख देंगे और इस तरह से आप आसानी से मच्छर और कॉकरोच से छुटकारा पा सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।